आज यानी विटामिन B ग्रुप के जितने भी विटामिन B complex के जितने भी विटामिन हैं उन सबको डिस्कस करेंगे। इसका पहले वीडियो में Vitamin A को हमने डिस्कस किया था, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहले बात कर लेते हैं विटामिन B complex यानी विटामिन B समूह के बारे में। यह जल में घुलनशील, देखिए विटामिन B जल में घुलनशील होता है, चाहे इसका कोई सा ही विटामिन हो, आपको ये बात ध्यान रखनी है। ग्यारह प्रकार के विटामिनों का एक समूह है। इस विटामिन में नाइट्रोजन पाया जाता है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि विटामिन B में चाहे विटामिन कोई सा भी हो, यानी बी समूह का कोई सा भी विटामिन, उसमें क्या पाया जाता है, नाइट्रोजन पाया जाता है। अब सबसे पहले बात करते हैं विटामिन बी वन के बारे में। इस विटामिन का रासायनिक नाम ये आपको ध्यान रखना है, थायमिन होता है। क्या होता है? थायमिन होता है। मानव शरीर में इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट, बेरी बेरी रोग होता है और इसका वैज्ञानिक नाम थायमिन होता है। खमीर, गाजर, दूध, समुद्री भोजन, सोयाबीन, साबुत अन्न और हरी सब्जियां, ये सभी क्या है, विटामिन बी वन के मुख्य स्रोत है। अब बात करते हैं विटामिन बी टू के बारे में। इस विटामिन का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन होता है। क्या होता है? राइबोफ्लेविन। यह विटामिन कार्बोहाइड्रेट तथा अन्य पदार्थों के उपापचय में भाग लेता है। क्वेश्चन डायरेक्ट बनेगा कि कार्बोहाइड्रेट जो पदार्थ होते हैं, यानी कार्बोहाइड्रेट के जो उपापचय में भाग लेता है, कौन सा विटामिन लेता है? तो या तो आपको वहां पर पूरा बी दिया होगा या फिर बी टू दिया होगा। इस विटामिन की कमी से शरीर में भार में कमी आ जाती है। यीस्ट, दूध, मटर, अंडा, हरी पत्तेदार सब्जियां, ये सभी क्या है, इस विटामिन के मुख्य स्रोत हैं। अब बात करते हैं विटामिन बी थ्री के बारे में। तो इस विटामिन का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो नियासिन होता है। विटामिन बी थ्री का वैज्ञानिक कह दीजिए, रासायनिक कह दीजिए, नियासिन। शरीर में इसकी कमी से पेलाग्रा नामक रोग तथा मानसिक विकास एवं पाचन क्रिया में खराबी हो जाती है। अंकुरित गेहूं, आलू, अनाज की बाहरी परत, बादाम, टमाटर, पत्तेदार सब्जियां, ये सभी इस विटामिन के मुख्य स्रोत हैं। अब बात करते हैं विटामिन बी सिक्स के बारे में। इस विटामिन का रासायनिक नाम क्या होता है? पायरिडॉक्सिन होता है विटामिन बी सिक्स का। इसकी कमी से मानव शरीर में अरक्तता यानी रक्त की कमी, जिसे एनीमिया भी कहते हैं, ये हो जाता है। हरी सब्जियां, मांस, कलेजी, ये सब क्या है, इसके प्रमुख स्रोत होते हैं। अब बात करते हैं विटामिन बी सेवन के बारे में। इस विटामिन का रासायनिक नाम बायोटिन होता है। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटिन होता है।
विटामिन बी सेवन की कमी से त्वचा सल्की, मांसपेशियों में दर्द, कमजोरी, भूख में कमी और रक्त शून्यता हो जाती है। यह विटामिन मुख्य रूप से ताज़े फलों, हरी सब्जियों, यकृत, दूध, अंडा, यीस्ट, महत्वपूर्ण यानी संपूर्ण अनाज यानी पूरा जो अनाज होता है उस और दाल में पाया जाता है। यह विटामिन वसा अम्ल संश्लेषण के लिए आवश्यक कोएंजाइम का आवश्यक भाग होता है। यह विटामिन पायरुवेट को ऑक्जेली एसीटेट में रूपांतरित करने का कार्य करता है। तो पायरुवेट को ऑक्जेलो एसीटेट में रूपांतरित कौन करता है? Vitamin B seven. अब बात करते हैं विटामिन बी नाइन के बारे में। इस विटामिन का रासायनिक नाम यानी विटामिन बी नाइन का क्या होता है? फैलिक अम्ल होता है, फैलिक एसिड। इस विटामिन की कमी से रक्त अल्पता, पचे हुए भोजन के अवशोषण में कमी, आरबीसी की परिपक्वता परिपक्वता में कमी, मुंह में अल्सर जैसी बीमारियां होती हैं। यह विटामिन हरी पत्तेदार सब्जियां, केला, संतरा, लीवर, यीस्ट, अंडा, सेम, इन सभी में प्रचुर मात्रा में ये पाया जाता है। इस विटामिन का संश्लेषण कोलोन में बैक्टीरिया द्वारा भी होता है। नेक्स्ट है vitamin B twelve, most important vitamin B twelve. इस विटामिन का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है, साइनोकोबालामिन होता है। और इस विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। कितने ही एग्जामों में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कित-, कौन से विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, तो विटामिन बी बारह में। यह विटामिन रक्त उत्पत्ति में सहायक होता है। यह आरबीसी की परिपक्वता के लिए आवश्यक प्रोटीन का संश्लेषण भी करता है। मानव शरीर में इसकी कमी से अरक्तता रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, इसकी अधिक कमी से शरीर में स्नायुविक दोष आ जाता है। मांस, कलेजी, दूध आदि इस विटामिन के क्या है, प्रमुख स्रोत हैं। तो यहाँ पर ये हमारा आज का वीडियो कंप्लीट हो जाता है। इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपना फीडबैक हमें कमेंट करना ना भूलें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।